नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपना बेहद ही खयाल लग रहे होंगे आज इस बहुत ही छोटे से वीडियो में इसे आखिर दुरूर देखिएगा अच्छा लगे तो शेयर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें इंगलिश बैस को सवामी इस वीडियो में हम क्लास टोयल की बहुत ही इंटरस्टिंग और एक लाजवाब पोएम कीपिंग वाइट का सेकेंड पार्ट और लास्ट पार्ट एक्स्क्लेम करेंगे आए श्रू करते हैं फस्ट पार्ट में हमने देखा है कि पोईट अपना ऐसा कंसर्न पेश कर रहा है कि दुनिया में बड़ा शोर है और वो चाहता है कुछ दिर के लिए हम लोग खामोश होगें आए सेकंड और वाट आई वांट शूड नाट बी कन्फूजड जो कुछ मैंने कहा इससे कन्फूज नहीं होना है किसी को कि जब भी मैं लोगों से कहता हूं खामोश रह रहें शांत रहें रिलाक्स रहें कूल रहें लोग इससे एक नेगटिव मैसिग लेकर ना जायें With total inactivity, यहां पर मैं पूरी तरह से inactivity के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मसलन, मैं खामोश रहने के लिए कह रहा हूँ, मैं धीरे बोलने के लिए कह रहा हूँ मैं शोर कम करने के लिए कह रहा हूँ, लेकर मैं यह बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ मैं इसे मौस से नहीं जोड रहा हूँ, मैं इसे इनक्टिविटी से नहीं जोड रहा हूँ, मेरा ऐसा कहने का कतई इरादा नहीं है, कि हमें कुछ नहीं करना है और हमें सिर्फ मर जाना है अगर हम सब का एक ही लक्ष नहीं होता, क्या, लाइफ मुविंग, सिर्फ तरक्की, भाग दौर, दौर भाग, हमेशा कुछ करते रहना, जिंदगी में आगे बढ़ते रहना, भागते रहना, चलते रहना, अगर हमारा सिर्फ यही मकसद नहीं होता and for once could do nothing, तो हमारे सारे साथ ही हमसे पीशे ना छूट गए होते, और एक समय ऐसा आता, जब हमारे पास कुछ भी करने को बाग ही ना होता आपने एक सौंग सुना है न, ये कहां आगए हम यही साथ साथ चलते, आगी लाइन थोड़ा अलग एक मीनिंग लेकर जाती ही, इतने से काम चलाएंगे तो जब हम जिन्दगी की भाग दोड़ में, तरक्की की इस अंधी रेस में हम भागते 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 बहुत आगे निकल जाते हैं तो हमारे अपने, हमारे साथी, हमारे खास दोस्त, हमारे चाहने वाले हमसे बहुत पीशे छूट जाते हैं और फिर हम चहां कर भी अपनी खाम्याबी को अपनी खुशियों को सेलिब्रेट नहीं कर पाते क्योंकि इस सेलिब्रेशन तो अपनों के साथ बनता है और जिनके साथ हम सेलिब्रेट करते हैं वो हमसे जैलस तो हो सकते हैं हमसे खुश नहीं है इसलिए हमें भागते भागते इतना आगे भी नहीं निकल जाना चाहिए कि हमारे अपने रोड हमसे बहुत पीछे छूट ले। Perhaps a huge silence might interrupt this sadness, शायद एक बड़ी सी खामोशी इस दुख को एक बिराम लेगी, इस पर रोख थांग करेगी। Of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death और शायद हम इस बात को इस तरह समझ पाएंगे कि हम हमेशा आगे बढ़ते चले जाते हैं जिन्दगी में तरक्की की रहा में हम बहुत आगे निकल जाते हैं और अपनों को भूल जाते हैं और साथ ही साथ जो नेचर अपनी activities हमारे चारो और कर रहा है चाहे वो चुडियों की अवाजें हों, चाहे वो जर्मों की अवाजें हों, चाहे वो हवा की गाये हुए गीत हों या तरह तरह के प्रक्रतिक सुंदर्ताओं से फुनों से निकले हुए खुश्षूरत तराने हूँ हम इन सब को भूल जाते हैं, हम ऐसा भी कह सकते हैं कि नेचर हमारे इर्द इर्द अपनी तरह तरह की खुश्षूरत एक्टिवीटीज कर रहा है और हम सिर्फ अपने काम में मश्वूल हैं, अपनी तरकी की रहा पे चले जा रहे हैं, उन पर कतई ध्यान नहीं दे रहे हैं ऐसा हम इस तरह से भी समझ सकते हैं, जब हमारे बच्चे खुबतुरत एक्टिविटीज कर रहे होते हैं, इसमाईल कर रहे होते हैं, मुस्कुरा रहे होते हैं, तरह तरह के पोस्चर्स कर रहे होते हैं, तरह तरह के खेल कर रहे होते हैं और हम अपने काम में मश्वूल होते हैं, अपने सोशल साइट पर बिजी होते हैं, अपने लैट टॉप पर मॉबाइल के साथ होते हैं और वो धीरे धीरे फिर उदास होते हैं उसके बाद एक तेज धाणा करें उसके बाद एक तेज धमाका होता है कुछ तूटने पूटने किया बाद ये मैसेज अच्छा लगे तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें ऐसी ही प्रकृती है जब वो देख लेती है अर्थ केंग टीच अस यही बात इस लाइन में पूटने कहिए शायद एक दिन पृत्वी हमें सिखाती है वें एबरिधिंग सीम्स डेड और जब हम इस धर्थी पर कुछ भी कर रहे होते हैं सब कुछ बेजान लगता है मैं लगता कोई वहाँ से रियक्षन नहीं आएगा और लेटर प्रूवस तुवी अलाइब बाद में यह सब अपनी उपस्तिती दर्ज कराते हैं फिर कोछ है पानी हो जारी प्रिध्वी हो पहाड़ हो या कोई भी नेचरल फिरोमेन नाओ आई विल काउंट अप्टु ट्वेल अब मैं बारत तक दिनुंगा एड यू कीप कोईट एड आई विल गो और आप चुप रहेंगे और फिर मैं यहाँ से चला जागए सो दोस्तों आपको इस पोएम कैसी लगी अगर यह एक्स्पोलिशन आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर दुरू करिएगा लाइक करें सब्सक्राइब करें निक्स पैस को स्वामें नमस्क्राइब